सो साल तक भी बाल सफेद नहीं होंगे और जड़ेंगे भी नहीं एक बार आप ये टिप्स आजमा के देखें 1. करी पत्ते बालों को जड़ों से काला बनाते हैं और उन्हें मजबूत भी करते हैं इसलिए अपनी डाइट में 4-5 करी पत्ते रोजा ना खाए 2. काली चाय को पानी में डाल कर पकाएं और इससे सिर पर डाल कर बालों की जड़ों से सिरों तक मले एक गंटे बाद साब पानी से सिर को दूले नमबर तीन ब्रंगराज को नारियल तेल या तिल के तेल में डाल कर पकाएं और बालो पर लगाएं इससे भी बाल आपके जल्दी से सफेद नहीं होंगे हमेशा काले बने रहेंगे नमबर चार काले मिर्च को अच्छे से पीस लें और इसमें नीबू का रस और आदा कप दही मिला लें और बालो पर लगाएं आदा गंटे बाद में सर को धूलें ये भी आपके बालो को कभी सफेद नहीं होने देगा और जढ़ने भी नहीं देगा पांच गुड़हल का फूल सपेद बालो पर काफी असरदार होता है तो आप सर्शोका या फिर नारियल का या फिर सारे तेल मिक्स करके गुड़हल को अच्छे से उसमें उबाल लीजिए और ठंडा करके ये तेल अपने बालो में लगाएं 6. महंदी पाउडर में काली चाह या काफी का पानी मिला ले और इस पेश्ट को बालो पर लगाएं एक से दो घंटे लगाएं रखने के बाद बाल धोलें सपेद बालो की रंगत गहरी हुई नजराने लगेगी 7. मेथी के पीले दानों को पीस कर पाउडर तयार कर ले और इसमें तीन से चार आवले का रस और नारियल का तेल मिला ले अब इसका एक पेश्ट बना कर तयार कर लें फिर सर पर इस हेर मास्क को लगाएं और एक घंटा लगाए रखने के बाद सर को धोलें इससे भी आपके बाल काले रहेंगे और जड़ेंगे नहीं और ग्रोथ भी बालो की बहुत ही अच्छी होगी आठ आमले को पीस कर बालो पर लगाने से सपेद बाल काले हो जाते हैं नमबर नो नारियल तेल से बालो की मालिश करने से बाल काले रहते हैं और घंए रहते हैं नमबर दस ऐलोवीरा जैल लगाने से भी बालों का जढ़ना रुख जाता है और बाल सफेद भी नहीं होते है तो बिल्कुल ताजा ऐलोवीरा जो घर का ऐलोवीरा होता है उसको ले और उसका गुदा निकाल कर जब भी आप सरद होए तो अच्छे से उससे मसाज करें अपने बालों की और स्केल्प की पूरे की ग्यारा दही का इस्तमाल करने से सफेद होते बालों का रंग प्राकर्टिक रोप से बदर जाता है नमबर बारा, प्याज आपके सफेद बालों को काला करने में मदद करता है तो आप चाहे तो प्याज का पैक बना कर लगाएं या फिर प्याज को कोई भी नारियल, बादाम या जेतुन का तेल उसमें उबाल कर भी लगा सकते हैं इससे भी आपके बाल जड़ेंगे नहीं काले रहेंगे अपने शाहाँ हमारी ये टिप्स आपको कैसी लगे जरूर बताएं अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो वैल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए धन्यवाद